Hello students, my name is Geetanjali Indriya, welcome to Step Up Academy. याद कीजिए एक पाठ हमने पढ़ा था जिसमें लव और कुश, लव और कुश की बातें और उनका चेहरा अगर हम रामायण याद करते हैं जिसको आप टीवी पर देखते आ रहे हैं तो आप बड़े ही प्रसन्न चित्त हो जाते हैं। और तो क्यों ना राम भी उनको देखे तो प्रसन्न चित्त ना हो जाए, बिल्कुल हो जाएंगे। एक लाड़ उमड़ आएगा, स्नेह उमड़ आएगा, वात्सल्य उमड़ आएगा। जी हाँ, शिशुलालनम् का जो एक पार्ट हम कर चुके थे, एक पार्ट जो हम कर चुके थे, अब उसका सेकंड पार्ट में लेकर आई हूँ। मैंने आपसे कहा था कि देर मैं नहीं करूंगी, आपको भी वो याद रखना है। तो मुझे ऐसा विश्वास है कि आप भी लेट नहीं हुए होंगे और आप उसको पढ़ने के लिए रेडी हैं। तो शिशुलालनम् तृतीय पाठ का पार्ट टू है ये। बात कहाँ तक हो गई थी, उनने ये पूछ लिया था कि आप किस कुल वंश के हैं और आप दोनों क्या एक ही वंश के हैं, अलग-अलग हैं, और आप दोनों तो एक से दिखते हैं, दोनों की उम्र में भी अंतर नहीं है। तो तभी फिर कुश ने कहा था कि हम दोनों तो जुड़वा हैं। अब उसी के आगे राम फिर पूछते हैं, संप्रति युज्यते किम नामधेयम। संप्रति मतलब अब, अब बताइए किम नामधेयम, आपका नाम क्या है। तो लव कहता है आर्यस्य वंदनायाम, आर्य की मतलब गुरु की, यहाँ पर आर्य उन्हीं को बोला गया है, यहाँ गुरु के लिए नहीं बल्कि आर्य राम के लिए बोला गया। एक सम्मान सूचक शब्द होता था आर्य। आर्य की वंदना में, आर्य के चरणों में लव इत्यात्मानम श्रावयामी, लव ऐसा मैं सुनाता हूँ, मतलब मैं लव हूँ, ये मैं आपको सुनाता हूँ। कुशम निर्देश आर्योपि, और कुश की तरफ वो हाथ करता ही है कि ये कौन है। इतने में कुश चूंकि चंचल स्वभाव के भी थे, तुरंत बोल पड़ते हैं, मतलब वो बोलता ही है कौन, लव, कि गुरु चरण वंदना <clears throat> वंदनायाम। इतने में कुश बोल पड़ता है, अहम अपि कुश इत्यमानम श्रावयामि, मैं कुश ऐसा मैं आपको सुनाता हूँ। मतलब वो इशारा करता ही है कि ये कुश है, इतने में कुश बोल पड़ता मैं हूं, मैं कुश हूं और मैं आपको इतना सुनाता हूं। तो राम कहते अहो उदात्य रम्य सम उदा, यहाँ पर देखिए सम उदाचार, अहो उदात्य बड़ा ही विनम्रता के साथ, और कैसा है, रम्य सुंदर है आपके नाम, उदारता से पूर्ण, रम्य सुंदर, और सम आचार मतलब आचरण से पूर्ण है। किम नाम ध्येयो भवतो गुरु, फिर वो पूछते हैं कि क्या नाम है आपके गुरु का, क्योंकि देखिए पहले ऐसा ही होता था, आपका नाम बताइए, गुरु का नाम बताइए, फिर माता पिता का नाम पूछते थे। तो गुरु का नाम क्या है, तो लव कहते हैं ननु। ननु अर्थात होता है निश्चित, ये एक अव्यय शब्द है, ननु मतलब निश्चित। निश्चित भगवान वाल्मीकि, निश्चित ही भगवान वाल्मीकि हमारे गुरु हैं।
तो राम कहते हैं केन संबंधेन, किस संबंध से है, ऐसा क्या संबंध है कि वाल्मीकि आपके गुरु हो गए? तो लव कहते हैं उपनयनोपदेशेन। उपनयन नाम का एक संस्कार होता था, जब गुरु के यहाँ पढ़ने जाते थे तो वहां पर उपनयन संस्कार में जनेऊ संस्कार भी सम्मिलित था, जिसमें गुरु के पास बैठकर मुंडन भी होता था और जनेऊ पहनाया जाता था। पूरा यज्ञोपवीत, मतलब यज्ञ के द्वारा होता था, ये मंत्रों के आधार पर। तो वो कह रहा है कि उपनयन उपनयन उपदेशन मतलब उपनयन संस्कार के साथ जो उपदेश के कारण मैं या हम दोनों उनके शिष्य हुए, वो हमारे गुरु हुए। अर्थ है यहाँ पर hindi अर्थ, अब ठीक है, क्या नाम है तुम्हारा? वो नाम पूछते लव कहता आर्य की वंदना मैं लव ऐसा कहता हूँ, स्वयं को सुनाता हूँ। कुश को निर्देश करके गुरु चरण वंदना में कुश कहता है मैं भी कुश इस प्रकार स्वयं को प्रस्तुत करता हूँ। राम अहो अत्यंत रमणीय शिष्टाचार, आपके गुरु का नाम क्या है? लव निश्चय ही भगवान वाल्मीकि। राम किस संबंध से? तो लव उपनयन की दीक्षा, उपनयन के उपदेश के कारण या उपनयन की दीक्षा। अगला है उदात्त रम्य अर्थात अत्यंत रमणीय, अत्यंत सुंदर। समुदाचार अर्थात शिष्टाचार। उपनयनोपदेशेन अर्थात उपनयन की दीक्षा के कारण। निर्देश अर्थात निर्देश करके, उपनयन की दीक्षा कारण यहाँ पर हो गया निर्देश करके। अब हम आते हैं आगे, जहां से अब होगा उनके आगे, आगे की बातें शुरू करते हैं। राम कहते हैं अहम अत्र, मैं यहाँ, भवतो आपके, जनकम जनक का, नाम तो वेदतो मिक्षामी, मतलब मैं आपके पिता का नाम जानने की इच्छा रखता हूँ। तो लव क्या कहते हैं, ना ही नहीं, जानाम्य अस्य, यहाँ पर क्या हो जाएगा, हम शब्द को तोड़ेंगे अर्थात संधि विच्छेद करेंगे तो या बना हुआ है और ई, ई से और आ से या बनता है, तो ये हो जाएगा जानामी, तो छोटी ई आ गया और पीछे का बनेगा अस्य, तो जानामी अस्य, मतलब ये कि यह या उनका नाम नामधेयम, तो ना ही जानामि यस्य नामधेयम, नहीं जानता हूं मैं नाम, न कश्चित अस्मिन तपोवने, और ना ही कोई उस इस तपोवन में अर्थात इस आश्रम में तस्य नाम व्यवहरति, और ना ही कोई उनका नाम इस आश्रम में लेता है, तो मैं नहीं जानता हूँ, ये लव बोल देता है। तो राम कहते अहो महत्म्यम, मतलब अहो इतना सम्मान, इतना महत्व कि उनका नाम कोई नहीं लेता। ये तो, तो कुश क्या कह रहे हैं, जानम्यहम तस्य नामधेयम, क्योंकि चंचल स्वभाव, तो कहते हैं जानामी, जानता हूं मैं उनका नाम। राम कहते कथ्यताम, फिर कहो। कुश कहता है निरक्रोशो निर्नुक्रोशो नाम, अर्थात निर्दयी नाम। तो राम कहते हैं वयस्य अपूर्वम खलु नामधेयम। मित्र, अब यहाँ पर विदूषक की तरफ इशारा करते हैं, मित्र अपूर्वम अनोखा, खलु मतलब निश्चित, नामधेयम नाम निश्चित ही अब बड़ा ही अनोखा नाम है निर्दयी।
तो विदूषक क्या कहते हैं? विचिन्त्य, कुछ सोचकर, एवं तावत पृच्छामि, और तब तक वो पूछते भी हैं। निरनुक्रोश इति का एव भणति, भणति मतलब वो कहते हैं, मतलब तब तक वो पूछ, मैं पूछता हूँ, निर्नुक्रोश अर्थात निर्दयी ऐसा, एवं भड़का एवं भड़ती, कौन ऐसा बोलता है उनको निर्दयी? अब वो भी देखते हैं कि एक बच्चा कह रहा है पिता का नाम निर्दयी है, तो कौन बोलता है उनको निर्दयी? कुश क्या कहता है? अम्बा, माता बोलती हैं। विदूषक कहता है किम कुपिता, क्या क्रोध में, ए भड़ती, भड़ती मतलब बोलती हैं या बोल, बोलना, तो क्या क्रोध में बोलती हैं, उत प्रकृति स्था, या फिर स्वाभाविक ही बोलती हैं उनको निर्दयी। कितना उसने विदूषक ने पूछना प्रारंभ किया कि कैसे बोलती वो उनको विदूषक, वो निर्दयी। अब राम, मैं आपके पिता का नाम जानना चाहता हूँ, लव इसका नाम नहीं जानता हूँ, मतलब उन पिता का नाम नहीं जानता हूँ, इस तपोवन में उनका कोई नाम नहीं लेता। तो कहते राम कहते अहो महानता, अरे बड़ा महत्व है उनका। कुश, मैं उनका नाम जानता हूँ। राम कहते कहो। तो कुश कहता है निर्दयी नाम है, उनको निर्दयी कहते हैं। तो यहाँ पर विदूषक क्या करते हैं, पूछ लेते हैं मित्र। राम कहते मित्र निश्चय ही है नाम तो बड़ा अनोखा है निर्दयी। विदूषक कुछ सोचता है और पूछता है, तो पूछता हूँ निर्दयी इस प्रकार कौन बोलता है? तो कुश कहता है माता। विदूषक कहता है क्या क्रोधित हुई, मैं क्रोधित होती है तब ऐसा बोलती हैं, या फिर सामान्य रूप से स्वाभाविक ही वो बोलती हैं कि निर्दयी। अब यहाँ पर <clears throat> शब्दों के अर्थ देखिए, उसके बाद देखिए क्या मजेदार बात होती है। वेदितुम इच्छामि अर्थात जानना चाहता हूँ, जानम्य अस्य अर्थात जानता हूँ इसका, जानम्य हम जानता हूँ मैं, निर्क्रोशो अर्थात निर्दयी, वयस अर्थात मित्र, विचिंत मतलब सोचकर, बढ़ती मतलब कहता है, अम्बा मतलब माता, उत अर्थात अथवा सामान्य रूप से। अब इसके बाद कुश क्या कहता है, यद आवयो मतलब यदि, यद का यहाँ पर होगा यदि, क्योंकि दाधा है तो यदि, यदि आवयो मतलब हम दोनों, जब हम दोनों, यदा होगा सॉरी, यदा आवयो जब हम दोनों, बाल भाव जनितम बच्चों के स्वभाव के कारण, मतलब हम तो बच्चे हैं ही, तो जब हम अपने बचपने के कारण किंचित अविनयम, यहाँ पर है किंचित और अविनयम, कुछ अविनय कर देते हैं, कुछ ऐसा कार्य करते हैं जो ठीक नहीं है, पश्यति ऐसा कार्य करते हुए जब वो हमको देखती हैं, तदा एव अधिक्षिपति, तब वह यही अधिक्षेपित मतलब ऐसा ही हम पर आरोप करती हैं, ऐसा बोलती हैं, निर्नुक्रोशस्य पुत्रौ, निर्दयी के पुत्रों, मा चपलम, चंचलता मत करो। तो क्या कह रहा है कि जब हम अपने इस बालपन के स्वभाव के कारण कुछ ऐसा कार्य कर देते जो उचित नहीं है, तब क्रोध में आकर माँ हमसे कहती हैं कि निर्दयी के पुत्रों चंचलता मत करो। तो विदूषक कहते हैं एतयो यदि, ये दोनों यदि पितृ निक्रोश इति नामधेय मतलब इन दोनों को यदि निर्दयी के पिता मतलब पिता को निर्दयी ये नाम देते हैं तो एतयो जननी तेन अवमानिता। अब वो कह रहा है यदि इन दोनों के लिए माता निर्दयी नाम कहती है इनके पिता को तो निश्चित ही इन दोनों की जननी एतयो, ये रा है ना, इसलिए यहाँ विसर्ग आएगा, ध्यान रखिएगा जब भी रा का उच्चारण आएगा वहां विसर्ग लगेगा। तो एतयो जननी, इन दोनों की माता अपमानित हुई है, निर्वासिता या अपमानित होकर निर्वासित हुई है, छोड़ी गई है। एतेन वचनेन दारकौ निर्भर्त्यति, इन वचन के कारण ही वह पत्नी निर्भर्त्यति, इस प्रकार का बोलती है, इस प्रकार का मतलब आरोप लगाती है, इस प्रकार के वचन बोलती है। राम कहता है, राम कहते हैं सॉरी, स्वगतम धिक एवं भूतम, मतलब वो क्या कहते हैं यहाँ पर, वो स्वयं को उनको अपना भी याद आ जाता है कि धिक्कार है ये। सा तपस्विनी, वह तपस्विनी मम कृते अपराधेन, मतलब मेरे किए हुए अपराध से स्वम अपत्यमेवं, मतलब स्वयं ही ऐसा अपने पति के द्वारा मनयोग रक्षा निभरती, मतलब इस प्रकार लंबे समय से वहां पर है तो उसकी रक्षा नहीं हो पाई पति के द्वारा ही, तो इस प्रकार के वचन बोलती है। सवाश्व अवलोक्यति, मतलब लंबी सांस लेते हुए वो देखते हैं, अवलोकन, मतलब उनको क्या याद आ गया, उनको अपना याद आ गया कि कैसे मैंने अपनी पत्नी को भी छोड़ दिया, तो कुछ कुछ उन्हें अंदेशा होने भी लगा। अब यहाँ पर hindi आते, यदि हम दोनों के बाल स्वभाव से कुछ अभिनय देखती थी तो निर्दय के पुत्रों चंचलता मत करो, ऐसा डांटती हैं विदूषक। यदि इन दोनों के पिता का नाम निर्दयी है तो इन दोनों की माता उनके द्वारा अपमानित होकर निर्वासित हुई हैं। इस वचन से दोनों पुत्रों को धमकाती हैं। राम कहता है इस प्रकार मुझे धिक्कार है, वो अपने आप कहते धिक्कार है, वह तपस्वी मेरे द्वारा किए गए कार्य से, मेरे द्वारा किए गए अपराध से अपनी संतान को ऐसे क्रोध भरे अक्षरों से धमकारी, मतलब अपने अभी आया था ना कि मेरे द्वारा अपराध जो किया गया, मेरे अपराधों के कारण उसके मुख से ऐसे वचन निकलते हैं। अश्रुपूर्ण नेत्रों से, मतलब अवाष्प, तो ऐसी सांस लेकर ही ऐसे दुखी नेत्र, मतलब अपने अश्रुपूर्ण नेत्रों से वो देखते रह जाते हैं, क्योंकि क्या याद आ जाता है उनको, अपना याद आ जाता है, कहीं ना कहीं उन्हें ये है कि ये बच्चे मेरे ही हैं। अधिशिपति अर्थात फटकारती है, चापलम अर्थात चंचलता, यद आवयो अर्थात यदि हम दोनों की, ये तयो मतलब तो दोनों पुत्र, तेन अवमानिता उसके द्वारा अपमानित। शब्दों को यहाँ पर संधि विच्छेद बहुत है, आप अलग अलग करते जाइए, बनते जाएंगे। निर्वासिता मतलब निर्वासित की गई, छोड़ी गई। वार दारकौ मतलब है दोनों, वारकौ मतलब दोनों पुत्र, स्वागतम मतलब अपने मन में, धिंक मतलब धिक्कार, स्वापत्यमेपम अर्थात अपनी संतान को ही।
अगला फिर राम देखिए क्या कहते हैं, अति दीर्घ प्रवासो अयम दारुणश्च, लंबे समय से वो प्रवास में रह रही है, जंगल में रह रही थी। विदूषम अवलोक्य जनांतिकम, मतलब विदूष, विदूषक को देखकर वो कहते हैं कौतूहलेन विष्टो, मतलब जिज्ञासा से आकृष्ट होकर मात्रा मनियो मतो वेदितुम इच्छामि, मतलब इनकी माता का नाम जानने की मैं इच्छा रखता हूँ। न युक्तम, ये और युक्त नहीं है, स्त्री गतम अन्योक्तम, कि किसी स्त्री के बारे में मैं अन्योक्तम मतलब जानूं। विशेष तपोवन, वो भी तप, एक तपस तपोवन में आश्रम में रहने वाली स्त्री के बारे में मैं जानूं पूछूं, ये उचित नहीं है। तत् को अत्र अभ्युपायाय, मतलब यहाँ पर ये तब को अत्र अभ्युपायाय, मतलब यहाँ पर तो कैसे इसको जाना जाए, कौन है ये। तो विदूषक कहता है जानंती कम, जानता हूं मैं, अहम पुनः पृच्छामि, मैं पूछता हूँ। प्रकाशम किम नाम दौयम युवयोः जननी, क्या नाम है तुम्हारी माता के। देखिए राम ने क्या कहा कि मुझे इनकी माता का नाम जानना चाहता हूँ, लेकिन चूंकि मैं राजा हूँ और मैं किसी तपस्वी ने का ऐसे नाम नहीं पूछ सकता, मेरे लिए उचित नहीं होगा, तो कैसे, कहाँ है ये, कौन है ये, जानना चाहता हूँ। लव कहता है तस्याह द्वे नामनी, उनके दो नाम हैं। विदूषक कथमेव, कैसे? लव तपोवन वासिनो देवीति नामना आह्वयन्ति, देखिए नामना आह्वयन्ति देवी और इति, तपस्विनी देवी इस नाम से उनका आह्वान करते पुकारते हैं। भगवान वाल्मीकि वधुरीति, और भगवान वाल्मीकि वधु कह के बुलाते हैं, बहू कह के बुलाते हैं। ये दो नाम हैं, देवी और बहू या वधु। अब यहाँ पर देखिए यह प्रवास बहुत लंबा और कठोर है। विदूषक को देखकर संकेत से कौतूहल बस इनकी माता का नाम जानना चाहता हूँ, स्त्रियों के लिए उचित नहीं है विशेषकर तपोवन में, तो यहाँ क्या उपाय है, क्या कारण है, कैसे जानूं? विदूषक संकेत से मैं फिर पूछता हूँ, तुम दोनों की माता का नाम क्या है? लव, उनके उनके दो नाम हैं। विदूषक कैसे? लव, तपोवनवासी उन्हें देवी कहकर पुकारते हैं और बाल भगवान वाल्मीकि उन्हें वधु कहते हैं। जानंती कम सांकेतिक आशय, दारुण यहाँ पर है कठोर, और अभ्युपाय मतलब उपाय या अनुबंध, यहाँ क्या कारण है, कैसे पूछूं? राम अपि चा इस तावत वयस्य, तो कह रहे हैं कि वयस यहाँ पर मित्र, ये तब तक मुहूर्त मात्राम, मतलब ये मुहूर्त मात्र है। विदूषक उपसृत आज्ञा पयतु भगवान, मतलब यहाँ पर वो कहते फिर आज्ञा दीजिए आप मुझे। राम अपि कुमारयोः अनयोः अस्माकम, देखिए कुमारयोः विसर्गाय रा है तो अनयोः विसर्ग अस्माकम, इन दोनों कुमार, ये दोनों कुमार हमारे सर्वदा समरूप कुटुंब वृत्ता, मतलब इन दोनों कुमारों का और हमारा सर्वदा मतलब लगभग बिल्कुल बराबर हमेशा समान कुटुंब वृत्तांत है, एक सा कुटुंब का पूरा का पूरा परिचय है।
इतने में इतने में क्या होता है? नेपथ्य नेपथ्य से आवाज़ आती मतलब पर्दे के पीछे से। इयति बेला संजाता, इतनी बेला, इतना समय हो गया। रामायण गाना से नियोगा किमर्थ न विधीयते। रामायण रामायण के गान में या उनके, उसका गाने, रामायण को गाने का समय क्यों नहीं आया या फिर रामायण का गाना प्रारंभ किस लिए नहीं हुआ? तो उभव दोनों कहते हैं, राजन, उपाध्याय दूतो अस्मान त्वरती, उपाध्याय के दूत हमसे कह रहे हैं। राम, मया अपि सम्मानमय एव मुनि नियोगः कथम कथमपि। मतलब मैं भी सम्मान के द्वारा ही ये मुनि के मतलब आप पधारे हैं यहाँ पर मुनि के योग में, ये हमारा सम्मान हो, सम्मानजनक है हमारे लिए ये कि मैं मतलब मेरे द्वारा भी ये सम्मानजनक होगा मुनि के योग में, जो आप अब वो आगे कुछ बोलते हैं मुनि के योग में। राम, मित्र तो इधर से भी क्षण भर, इतने में विदूषक, आप आज्ञा दें। राम, क्या इन दोनों कुमारों का और हमारे परिवार का वृत्तांत सर्वदा एक समान है? इतना समय हो गया है, रामायण गान का कार्य किस लिए नहीं किया गया? राजन गुरु का दूत हमें जल्दी कर रहा है मतलब कह रहा है हमसे। राम, मेरे द्वारा भी मुनि का कार्य सम्मानीय मतलब मुनि का जो कार्य है मेरे द्वारा भी वो सम्मान पूर्वक है, यहाँ आप लोग हैं। अगला है, यहाँ पर हम शब्दार्थ देखेंगे, नियोगा अर्थात नियत करना, कुमारयो अन्यो अस्माकम, हमारे कुमारियों मतलब दो कुमार, अन्यो अस्माकम मतलब इन दोनों कुमारों का नेपथ्य मतलब होता है पर्दे के पीछे, मुहूर्त मात्रम क्षण भर बेला समय, त्वर्य त्वर्यति त्वर्यति का अर्थ होता है शीघ्रता कर रहा है, तथा ही तथा ही अर्थात क्योंकि। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ श्लोक आएगा कि क्या श्लोक पर क्या बोला गया है यहाँ पर। भवंतौ गायंतौ, दो लोग हैं वहां पर, लव और कुश, इसलिए दो लोगों के लिए औ की मात्रा का उच्चारण होता है, तो भवंतौ और गायंतौ, तो आप दोनों गाएं। कविरपि पुराणो व्रत निधि, व्रत निधि मतलब तपोनिधि, मतलब जो व्रत धारण करने वाले हैं, जो व्रतों को करने वाले हैं, तपस्या करने वाले हैं। तो भवंतौ गायंतु मतलब आप दोनों गाएं, क्या? कविरपि पुराणों मतलब जो पुराणों में, जो शास्त्रों में श्रेष्ठ हैं, जो तपस्वी हैं, जो व्रत के धारी हैं। गिरा संदर्भो अयम, जिनकी वाणी क्या है, प्रथम अवतीर्णित वसुमतीम, इस पृथ्वी पर जिनकी वाणी प्रथम, सब सर्वप्रथम वाणी जिसकी अवतरित हुई है, अर्थात वाल्मीकि जी। कथा चेयम श्लाघ्या सरसी रूह, और जिनकी जो इस पृथ्वी पर वो कैसे हैं, जैसे कमल विष्णु जी के गर्भ से जब नाभि से जो कमल निकलता है, कमल जो नाभि वाला कमल है उसके समान वो अवतरित हैं। पुनाति श्रोतारम रमयति च स्वयं परिकरा, इस प्रकार ये परिवार स्वरूप यहाँ पर सारे लोग उसको सुनने, इस सुंदर वचनों को सुनने के लिए सभी लालायत हैं, सभी तैयार हैं, सुनने वाले जो श्रोतागण हैं। तो यहाँ से हम अन्वय को लेते हैं।
अन्वय देखिए। भवन्तौ गायन्तु पुराणः व्रतनिधि कवि अपि वसुमतीं प्रथमम् अवतीर्णः गिराम। तो आप दोनों गायें, कौन तपस्विनी या तप सॉरी तपस्वी, व्रतधारी, जो तपनिधि, तप तप तपनिधि हैं, ऐसे वाल्मीकि जी जो पृथ्वी पर प्रथम बार जिनकी वाणी अवतरित हुई है। अयम संदर्भा सरसीरुनाभस, मतलब इस संदर्भ में यदि कहें तो वो कमल की जैसे नाभि से कमल उत्पन्न हुआ था उसके समान, उसकी वहाँ उसके समान है। और यहाँ पर परिवार जो मतलब परिवार के रूप में सभी इस जो कार्यक्रम है या इस कथा को सभी सुनेंगे और वो भी सुंदर वचनों को यहाँ पर सभी सुनेंगे। अब यहाँ पर hindi देखिए, और जो सुंदर वचन है उनको ये हम हमारे लिए आनंदित होंगे। आप दोनों लवकुश गाने वाले हैं, तपोनिधि पुराण मुनि कवि धरती पर प्रथम बार अवतरित जिनकी वाणी का यह संदर्भ है या प्रशंसनीय कथा कमल नाभि विष्णु से संबंध है और यह पारिवारिक जन निश्चय ही श्रोताओं को पवित्र एवं आनंदित करने वाला है। पारिवारिक जन क्या, जो लव कुश कथा सुनाने वाले हैं, पूरी पारिवारिक कथा जिसको सुनकर लोग आनंदित होंगे। और यह कथा चूंकि विष्णु के बारे में है, कमल के जैसे नाभि से कमल निकला हुआ है, ऐसी एक कथा भी उत्पन्न हुई है, तो इस कथा को सुनने के लिए हम सभी तैयार हैं। वसुमती मतलब पृथ्वी पर अवतीर्ण मतलब अवतरित हुई है, ग्राम मतलब वाणी, श्लाघ्य मतलब प्रशंसनीय, सरसी नुह नाभस अर्थात कमला कमल की नाभि विष्णु के, परिकरा अर्थात पारिवारिक जन, श्रोतारा श्रोता, पुनाति पवित्र करता है, रमयति आनंदित करता है। अब यहाँ से कुछ और पंक्तियां हैं। वयस मित्र अपूर्व अयम मानवानाम सरस्वत्या अवतारा, अपूर्व हैं यह मानव जो सरस्वती के अवतार हैं। तद अहम सा हृदय सुहृदय जन साधारणम, मतलब ऐसे जो साधारण लोग हैं वो ऐसे सुहृदय लोगों के स्रोतों में इच्छामि सुनने की इच्छा में रखता हूँ। मतलब ऐसे सहृदय लोग जो आए हैं यहाँ पर साधारण रूप में, उनको सुनने की मैं इच्छा करता हूँ। सन्निधियता मतलब समीप आइए, सभी सभासद, सभी सभासदों से कहते हैं पास में आइए। प्रेष्यत भेजिए, अस्मद अंतिकम सौमित्र मतलब कह रहे हैं कि मेरे पास लक्ष्मण को भेज दीजिए। अहम अपि तयोः तयोश्च परिखेदम विहरणम कृत्वा, मतलब मैं भी इन दोनों को निस्तार करके, मतलब आए हैं ये कहाँ से यात्रा करके, तो उनके निस्तार के लिए इनके साथ जाता हूँ, थोड़ी देर बाद इनको लेकर लौटता हूँ। इति निष्क्रांता सर्वे, ऐसा कह के सभी निकल जाते। चूंकि ये क्या चल रहा था, नाटक चल रहा था, तो इतना ये होता है और सभी लोग नाटक से पर्दे से बाहर चले जाते, क्योंकि उसके बाद क्या कथा चालू होगी वो यहाँ पर नहीं आया है। मित्र मनुष्यों का सरस्वती का अवतार अपूर्व है, तो मैं मित्र और जनसाधारण को सुनाना चाहता हूँ। सभासद समीप आओ, लक्ष्मण को हमारे पास भेज दो, मैं भी इन दोनों का चिरासन का दुख करके, दुख दूर करके आता हूँ। मतलब जो ये लंबे समय से आसन पर बैठे हैं, लंबे समय के ये लोग आए हुए हैं, तो इनको मैं निस्तार करवा के, इनका दुख दूर करवा के मैं अभी लौटता हूँ। और इतना कहकर सभी लोग मंच से निकल जाते हैं। सरस्वती अवतारः अर्थात सरस्वती के अवतार। सन्निधीयताम अर्थात समीप आओ, प्रेष्यताम अर्थात भेज दो, निष्क्रांता मतलब निकालते हैं, निकलते हैं। और यहाँ पर आपका जो पार्ट टू था, जो आपका शिशुलालनम् का सेकंड भाग रह गया था, वो भी कंप्लीट हो गया। लेकिन अभी आप ये मत समझिए कि पाठ पूर्ण हो गया, क्योंकि पाठ का अभ्यास अभी भी बाकी है। तो जब तक अभ्यास कंप्लीट नहीं होता है तब तक पाठ आप कंप्लीट कैसे मानोगे। तो आपने दो पार्ट को ध्यान से पढ़ लिया है, तीसरे के लिए अपना इंतजार बनाए रखिए, क्योंकि मैं अगला वीडियो जो लेकर उपस्थित होंगी वो रहेगा आपका अभ्यास वाला। तो अभी आपने ये दोनों पार्ट पढ़े हैं, अगला वीडियो हम फटाफट लेकर आते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.